नमस्कार दोस्तों, मैं dr.swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस यूट्यूब channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम में से बहुत सारे लोग अपने जीवन में कभी ना कभी किसी ना किसी प्रकार की कब्ज की समस्या से यानी कि constipation की समस्या से पीड़ित रहते ही हैं। हालांकि मैं हमेशा इसमें ज़्यादातर जो कारण मानता हूं वो डाइट का और अपनी लाइफ स्टाइल का मानता हूं कि वो लोग अपनी डाइट में सही से नहीं रख पाते हैं और अपनी लाइफ स्टाइल को सही से नहीं रख पाते हैं। तब उस कंडीशन में होम्योपैथिक दवाएं उनकी बहुत ज़्यादा मदद करती हैं और होम्योपैथी में ऐसी बहुत सारी दवाएं आती हैं जिनके की उपयोग से हम कब्ज की समस्या से हमेशा के लिए पूरी तरह मुक्त हो जाते हैं। लेकिन उनके साथ-साथ हमें अपनी डाइट में भी चेंज करने की ज़रूरत होती है और लाइफ स्टाइल में भी चेंज करने की ज़रूरत होती है। तो होम्योपैथी में इसी प्रकार की दवाओं का एक कॉम्बिनेशन आता है जिसे कि बायोकेमिक कॉम्बिनेशन कहा जाता है और ये बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर चार होता है जो कि कब्ज के लिए यूज किया जाता है। आप इसे देख सकते हैं, ये बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर चार है जो कब्ज के लिए यूज किया जाता है। तो आज मैं इसी बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर चार के बारे में आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इसमें कौन-कौन सी दवाओं का इस्तेमाल किया गया है। इसमें है कैल्केरिया फ्लोर थ्री एक्स पोटेंसी में, काली म्यूरियाटिकम थ्री एक्स पोटेंसी में, नेट्रम म्यूरियाटिकम थ्री एक्स पोटेंसी में और साइलीशिया सिक्स एक्स पोटेंसी में। यदि पर्टिकुलर symptoms के लिहाज से देखा जाए तो ये होम्योपैथी में सबसे अच्छी दवाएं मानी जाती हैं किसी भी प्रकार की कब्ज को ठीक करने के लिए। साइलीशिया का जो पेशेंट होता है उसे बहुत ज़्यादा कब्ज की प्रॉब्लम होती है, माइल्ड नेचर का होता है। नेट्रम म्यूरियाटिकम की जो पेशेंट होता है या होती है उसको कब्ज कई बार ऐसी होती है कि वो दो दो तीन तीन दिन तक फ्रेश होने नहीं जाता है, अल्टरनेट डे फ्रेश होने जाता है, यानी कि लेटरिन जाने की उसकी इच्छा ही नहीं होती है। इसी तरह काली म्यूरियाटिकम और कैल्केरिया फ्लोर भी कब्ज के लिए बहुत अच्छी दवाएं मानी जाती हैं और अगर symptoms से मैच करती हैं तो ये अकेले ही कब्ज को पूरी तरह से ठीक कर देती हैं। तो अगर हम अब इसके इंडिकेशंस की बात करते हैं, यानी कि किन कंडीशंस में हमें इसका यूज करना है, तो यदि इंडिकेशंस देखे जाएं तो वो हैं bowels constipated without apparent cause, यानी कि जिन लोगों को कब्ज की शिकायत है और उनको कारण समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर किस कारण से उनको कब्ज की शिकायत हो रही है, तो वो इस बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर चार को लेना शुरू कर सकते हैं। इसके साथ ही जिन लोगों को ड्राई, हार्ड और डार्क कलर्ड स्टूल की शिकायत है, यानी कि मल उनका कड़क हो रहा है, बहुत ज़्यादा सूखा हुआ है और डार्क कलर का है, डार्क ब्राउन है, ब्लैक है, इस तरह का यदि उनके मल का रंग है तब उस कंडीशन में वो इसका यूज कर सकते हैं। जिन लोगों को constipation के साथ यानी कि कब्ज के साथ सिरदर्द एसोसिएटेड होता है, बहुत ज़्यादा हल्का हल्का सिरदर्द उनका दुखता रहता है, कभी यहाँ दुखता है कभी यहाँ दुखता है और बहुत ज़्यादा उनके मुंह से गंदी बदबू आती है, उस कंडीशन में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। जिन लोगों की कोटेड टंग हो जाती है कब्ज के कारण, यानी कि आपने ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स देखे होंगे जिनको कि ब्राउन कलर की टंग हो जाती है, व्हाइट कलर की टंग हो जाती है, तब उस कंडीशन में हम इसका यूज कर सकते हैं। लिवर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए इसका उपयोग किया जा सकता है और उन लोगों में जिनमें कि डायरिया भी होता है और constipation भी होता है अल्टरनेटली, माने कि कुछ दिन उनको कब्ज रहती है और कुछ दिन उनको दस्त लगते रहते हैं, तब उस कंडीशन में भी इस दवा का उपयोग किया जा सकता है। बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर चार का constipation की बहुत अच्छी दवाओं में से है, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन ये बायोकेमिक का माना जाता है। यदि हम इसके डोज की बात करते हैं तो दोस्तों इस पे लिखा हुआ है चार चार टैबलेट एवरी थ्री आवर्स और फोर टाइम्स ए डे। तो यही सलाह मैं आपको दूंगा कि यदि कोई अडल्ट है तो उसको चार चार टैबलेट दिन में चार बार दें और यदि कोई बच्चा है तो उसको दो दो टैबलेट दिन में चार बार दें। खाने का तरीका दस पंद्रह मिनट पहले से और दस पंद्रह मिनट बाद तक, यानी कि जब भी आप इस दवा को खाएं उसके दस पंद्रह मिनट पहले से दस पंद्रह मिनट बाद तक कुछ ना खाएं, मुंह में कोई किसी चीज़ का कोई खास स्पेसिफिक टेस्ट वगैरह ना हो, चाय वगैरह ना पी हो या कोई तंबाकू वगैरह यदि कोई खाता है तो वो ना खाया हो, इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। और यदि खा लिया है तो पहले अच्छे से कुल्ला कर लें, रिंसिंग कर लें मुंह की, और फिर उसके बाद इसकी चार चार टैबलेट दिन में चार बार एडल्ट के केस में और बच्चों के केस में दो दो टैबलेट दिन में चार बार आप यूज करें तो अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिलते हैं। यदि हम इसके साइड इफेक्ट की बात करते हैं तो अभी तक ऐसा कोई साइड इफेक्ट इतने सालों में इस मेडिसिन का नहीं पाया गया है। बहुत ज़्यादा रिसर्च किया गया है, क्लिनिकल प्रैक्टिस में भी बहुत ज़्यादा इसका यूज़ किया जाता है, तो इसके किसी भी प्रकार के कोई दुष्प्रभाव नहीं है, किसी भी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट किसी भी पेशेंट में देखने को नहीं मिलता है। अब हम पॉइंट पे आते हैं कि इसके बारे में मेरी क्या ओपिनियन है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से ये एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, जिसको भी कब्ज की प्रॉब्लम है वो जनरल मेडिसिन के रूप में इस कॉम्बिनेशन को बायोकेमिक नंबर चार को लेना बिल्कुल आसानी से शुरू कर सकता है। इसकी चार चार टैबलेट दिन में चार बार, एडल्ट और बच्चा है तो दो दो टैबलेट दिन में चार बार उसको देना आप शुरू कर सकते हैं। दोस्तों हमारे घर में कई बार ऐसी कंडीशन होती है जब कोई छोटा बच्चा हो उसे अचानक दस्त लगने लगते हैं, कोई अडल्ट व्यक्ति है उसको अचानक दस्त लगने लगते हैं, लूज मोशन होने लगते हैं, या बुजुर्गों को लूज मोशन होने लगते हैं। तब उस कंडीशन में हमारे पास होम्योपैथी की मेडिसिन्स उपलब्ध यदि हैं तो हम उनको वो होम्योपैथिक मेडिसिन्स दे सकते हैं। अगर हमारे पास एट ए टाइम कोई होम्योपैथिक मेडिसिन उपलब्ध नहीं है तो होम्योपैथी में एक बायोकेमिक कॉम्बिनेशंस नाम से दवाइयां आती हैं। बायोकेमिक कॉम्बिनेशंस वो कॉम्बिनेशंस होते हैं जिनमें कुछ केमिक सॉल्ट्स जो होते हैं, जो सॉल्ट्स होते हैं उनका उपयोग किया जाता है और उन सॉल्ट्स से एक कॉम्बिनेशन बनाया जाता है और उनको बीमारियों में इस्तेमाल किया जाता है। तो आज मैं उन्हीं बायोकेमिक कॉम्बिनेशंस में से एक बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर आठ के बारे में बात करूंगा। ये जो बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर आठ है ये डायरिया के लिए यूज होता है। आप इसे आसानी से देख सकते हैं। ये बायोकेमिक कॉम्बिनेशन है, ये बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर आठ कहलाता है जो दस्तों के लिए इस्तेमाल होता है।
मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसमें कौन-कौन सी दवाएं मिली हुई हैं, उनके क्या-क्या उपयोग हैं और इसका क्या डोज है और किस तरह से हमें लेना चाहिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इसमें कौन-कौन सी दवाएं मिली हुई हैं। तो इसमें जो दवाएं हैं वो हैं calcarea phos three X potency में, ferrum phos three X potency में, kali phos three X potency में, kali sulph three X potency में और natrum sulph three X potency में। तो यदि हम इंग्रेडिएंट्स के अनुसार इसको देखें दोस्तों तो बहुत ही अच्छी दवाओं का इस्तेमाल इसमें किया गया है दस्तों को रोकने के लिए, दस्तों के साथ आने वाले फीवर को रोकने के लिए, दस्तों के साथ जो कमजोरी शरीर में डेवलप हो जाती है, चूंकि दस्तों में पानी की कमी शरीर से होती है, हमारे शरीर के जो सॉल्ट्स होते हैं वो शरीर के बाहर निकल जाते हैं, उस कमजोरी को दूर करने के लिए, और ख़ास तौर से बच्चों के मामले में यदि दस्त लगने के बाद बच्चे का जो स्वभाव है वो बहुत चिड़चिड़ा हो गया है, इरिटेशन उसके अंदर होने लगा है, तब उस कंडीशन में भी ये बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर आठ उसकी बड़ी हेल्प करता है। तो यदि हम दवाइयों के हिसाब से देखें तो इसमें जो दवाइयां इस्तेमाल की गई हैं वो अपने आप में सबसे अच्छी दवाइयां हैं। यदि हम इसके डोज की बात करते हैं तो इस पे डोज लिखा हुआ है फोर टैबलेट्स थ्री टाइम्स और four times a day, three hours और फोर टाइम्स ए डे, यानी कि हम दिन में चार टैबलेट चार बार किसी भी पेशेंट को दे सकते हैं बड़ी आसानी से, यदि वो अडल्ट है तो, और यदि कोई वो बच्चा है तो एडल्ट का आधा डोज हमको देना है, यानी कि दो दो टैबलेट दिन में चार बार देना है। और यदि हम इसके इंडिकेशंस की बात करते हैं तो इसमें लिखा हुआ है thin watery stools with undigested food, यानी कि दस्त जब उस प्रकार के लग रहे हों कि एकदम पतले पानी जैसे दस्त हों और उनमें बिना पचा हुआ खाना उसके साथ निकल रहा हो, व्हाइट कोटेड टंग हो, यानी कि जीभ जो है वो एक उस पर सफेद कलर की पपड़ी जम गई हो, loose morning stools which are at the times involuntary while passing flatus. ये एक बड़ा अजीब सिम्टम होता है दोस्तों। कई लोगों के साथ ऐसी समस्या होती है कि वो गैस पास करना चाहते हैं एनस के माध्यम से, एनस से यानी कि गुदा मार्ग से वो गैस को बाहर निकालना चाहते हैं, लेकिन गैस पास करने के साथ ही उनका थोड़ा सा स्टूल भी बाहर निकल जाता है, लूज मोशन के रूप में थोड़ा सा मल उनका बाहर निकल जाता है। तब उस कंडीशन में भी एक जनरल मेडिसिन के रूप में इस बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर आठ का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो यदि हम एक जनरल मेडिसिन के रूप में देखें, चूंकि होम्योपैथिक मेडिसिनल सिस्टम में तो पेशेंट के symptoms से मैच करके उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन उसके symptoms के आधार पर, यानी कि जो लक्षण उसकी बॉडी में है उसके आधार पर ही दवा दी जाती है। लेकिन फिर भी यदि हम एक जनरल मेडिसिन के रूप में देखें तो इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। इसकी चार चार टैबलेट दिन में चार बार दें यदि कोई अडल्ट है तो, और दो दो टैबलेट दिन में चार बार दें यदि कोई बच्चा है तो। छोटा बच्चा यदि कोई बहुत ज़्यादा है तो उसको एक चम्मच पानी में इसकी दो टैबलेट घोल के उसको पिलाई जा सकती है, और यदि सात आठ महीने का बच्चा है तो उसको टैबलेट सीधे जीभ पे रख के दी जा सकती है, वो आसानी से उसको खा सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो यदि हम देखें तो बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर आठ का इस्तेमाल हम दस्तों के लिए कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट इसके हमें मिलते हैं एक जनरल मेडिसिन के रूप में।
कंटिन्यू चार पांच दिन तक दे देने से ना केवल दस्त बंद हो जाते हैं बल्कि शरीर में आई हुई कमजोरी भी यदि कोई हो गई होती है तो वो कमजोरी भी खत्म हो जाती है। लेकिन दोस्तों यदि पानी की कमी, कोई बच्चा है और उसमें ऐसा लग रहा है कि पानी की कमी बहुत ज़्यादा है तो उसे तुरंत अपने नज़दीक के किसी अस्पताल में ले जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि पानी की कमी को केवल पानी के माध्यम से ड्रिप चढ़ा के ही पूरा किया जा सकता है। पानी की कमी को दूर करने का और कोई साधन नहीं है यदि बच्चा मुंह से इंटेक नहीं ले रहा है तो। और यदि मुंह से इंटेक ले रहा है, मुंह से पानी वो पी रहा है, तो फिर उसको ओ आर एस का जो सॉल्यूशन आता है, रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन, वो ज़रूर देना चाहिए ताकि पानी की कमी पूरी होती रहे और दस्तों को बंद करने का काम ये बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर आठ बहुत अच्छा करता है। तो आप अपने घर में इसको हमेशा रखा करें। यदि किसी भी व्यक्ति को ऐसी प्रॉब्लम हो रही है तो आप उसको चार चार टैबलेट दिन में तीन बार और बच्चों में दो दो टैबलेट दिन में तीन या चार बार बड़ी आसानी से देख सकते हैं। और इसके साथ ही बी थ्री ड्रॉप भी आप दे सकते हैं। बी थ्री ड्रॉप का एक वीडियो मैं ऑलरेडी बना के डाल चुका हूं, आप वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं दोनों को साथ में दस दस मिनट के अंदर से, तो आपकी जो दस्त की समस्या है वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। आज के इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में हम बात करेंगे कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।